हेलो दोस्तों, छब्बीस में Hammer Drill में देखिए जो इसमें रोलर बैरिंग बैठते हैं, रोलर बैरिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया है। देखिए बैरिंग बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया, टूट गया है। तो नया रोलर बैरिंग उसमें फिट करेंगे। ये जो गियर है ये ख़राब हो गया है। गियर का थ्रेड जो टी है वो ख़राब नहीं हुआ है। कहाँ से ख़राब हुआ है देखिए, जहाँ पे जो टाल बैरिंग है, टाल बैरिंग में लॉक होता है ना, छोटे छोटे टी है, देखिए वो थोड़ा मुड़ गया है। तो नया जो देखिए नया गियर है ये, इसमें आपको कुछ भी ऐसे दिखाई नहीं देगा। देखिए जहाँ पे हम हाथ रख रहे हैं वो देखिए वो पहले जो नया है इसमें ठीक ठाक है, सीधे सीधे है, इसमें थोड़ा मुड़ गया है। तो ऐसे मुड़ने से क्या होता है, जो हैमर काम करते हैं ना, काम करना बंद कर देते हैं। देखिए ये जो लंबे शाफ्ट है, लॉन्ग गियर है, लॉन्ग गियर में भी ऐसे हुआ है। जो जहाँ पे लंबे सीधे सीधे टी ये है, जो दांत है ये थोड़ा मुड़ गया है सामने से, नया में ऐसे कुछ नहीं हुआ है। तो गियर का यही ख़राब होता है। तो दोनों लॉन्ग गियर चेंज करना है, छोटे गियर चेंज करना है और रोलर जो बैरिंग है इसको चेंज करना। रोलर बैरिंग देखिए आपको जो चीज़ दिखाने की कोशिश कर रहे थे, ऐसे थोड़ा थोड़ा करके मुड़ गया है। तो देखिए गियर का अंदर भी ऐसे घाट होता है, घाटों में वो पकड़ता है, उसी में काम करते हैं। जो रोलर बैरिंग है उसका वो हिस्सा टूट गया है बहुत ही ज़्यादा, तो हम उसको चेंज करेंगे। देखिए हम थोड़ा साफ कर लेते हैं। आपको पहले जो पुराना वाला ग्रीस है उसको बढ़िया से साफ कर लेना है। तो बढ़िया से साफ करने के बाद आप यह जो जहाँ पे टाल बैरिंग फिटिंग होता है, कैसे उसको फिटिंग किए जाते हैं, आपको कैसे उसको बढ़िया से फिटिंग कर पाओगे, वो जो भी फिटिंग का तरीका होता है आपको सिखाने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में आपको बढ़िया से आपको जो आप सीखने की कोशिश करते हो उसको सिखाने की आपको कोशिश करेंगे, आप बढ़िया से उसको सीख पाओ। तो हम पहले साफ़ सफाई कर लेते हैं। आप अच्छे से कपड़ा से साफ़ कर लेना, बढ़िया से साफ़ हो जाएगा तो जो भी छोटे मोटे टूट हिस्सा लोहे का टूट गया था वो अंदर रह जाएगा। तो आप जब भी फिटिंग करोगे वो रहने से एल्यूमिनियम बॉडी में लॉक हो सकता है, ख़राब भी हो सकता है। तो जो पिस्टन है उसको भी अच्छे से आप साफ़ कर लेना।
आप ऐसे करके अंदर वाला जो हिस्सा है उसको खींच के बाहर कर लेना। तो ओरिंग के वजह से वो कंप्रेसर बढ़िया रहता है। तो जब भी आप मशीन को फिटिंग करना बढ़िया से तो आप ओरिंग को चेंज कर लेना। ओरिंग आप ओरिंग को चेंज कर देंगे तो कंप्रेसर पहले जैसा हो जाएगा, बढ़िया से कटिंग भी करेगा। तो पिस्टन को आप बढ़िया से साफ़ कर लेना। पिस्टन का पिस्टन को बढ़िया से साफ़ करने के बाद ये जो पिन है उसको निकाल लेना। पिन को निकाल लेने के बाद दो पतले पतले वाशर है वो भी उसको निकाल लेना, बढ़िया से साफ़ सफाई करना। उसके बाद आप ग्रीसिंग करने के बाद फिटिंग कर लेना। देखिए बढ़िया से आप साफ़ सफाई कर लेना। उसके बाद आप ग्रीसिंग करने के बाद बढ़िया से फिटिंग कर लेना। जो रोलर बैरिंग है और जो भी सामान इसको चेंज करना है मैंने अलग करके रखे हैं। देखिए दो गियर है, नया वाला गियर का जो सामने वाला हिस्सा है वही ख़राब हुआ है, गियर में कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है। देखिए आगे से थोड़ा छोटा हो गया है, यही दिक्कत है। ऐसे होने से गियर काम नहीं करता। जो आपका हैमर मोड है, नॉर्मल मोड है, वाइब्रेट मोड है, तीनों मोड काम नहीं करेगा। तो मशीन आपको लगेगा इसमें काम नहीं, क्यों नहीं करेगा, काम नहीं करता, क्यों नहीं करता, इसी वजह से काम नहीं करते हैं। देखिए सामने वाला जो लॉन्ग सैप है आपको इसको कैसे खोलना है, ऐसे करके पेस्ट करने से खोल जाएगा। ऐसे नहीं खोल रहा है तो ऐसे करके पेस्ट करोगे तो खोल जाएगा। देखिए देखिए खोल गया है। आपको बैरिंग को निकाल के जो लॉन्ग गियर है उसमें आपको फिटिंग करना है। कैसे आप उसको फिटिंग कर पाओगे, फिटिंग करने का जो सही तरीका है आपको हम इस वीडियो में आज दिखाएंगे, तो आपको वो भी सीखने को मिल जाएंगे कैसे आप उसको फिटिंग कर पाओगे। फिटिंग करने का जो सही तरीका है, कौन सा सही तरीका है, कैसे आप उसको फिटिंग कर सकते हो। देखिए सामने वाला जो हिस्सा है थोड़ा बहुत घिस गया है, तो बहुत दिन चलने से थोड़ा घिस जाता है, उसी वजह से आपका जो हैमर काम करते हो काम नहीं कर पाते। इसी से लॉक होता है और इसी से लॉक होने के बाद ये घूमते हैं।
देखिए तो हम नया जो लॉन्ग गियर है उसमें बैरिंग फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने से पहले आपको क्या करना है, आपको स्केल लेना है। देखिए आपको स्केल से आपको माप, उसमें आपको माप जो है ना, साइज़ जो है, साइज़ कहाँ से स्केल से वो उसको जो कहाँ पे वो लग रहा है आपको देख लेना है। ठीक है, आप, आपको स्केल थोड़ा ये है, आपको देखा नहीं पा रहे, तो ऐसे करके आप देख लेना, आप उसमें मार्किंग भी कर लेना। तो उसके बाद आप क्या करना, एक ऐसे पुलर लेना, पुलर के मदद से बैरिंग को आप ओपन कर लेना। आप मार्किंग भी कर सकते हो, नहीं तो आपको याद रहेगा तो बढ़िया रहेगा। तो स्केल से मदद से आप उसको जो माप है ना, साइज है, कहाँ से बैरिंग आप खोले थे उसको साइज को याद रखना, आप ऐसे करके खोल लेना। तो ऐसे पुलर के मदद से आप थोड़ा सा घुमाने से वो बैरिंग खोल जाएगा। बैरिंग ओपन होने के बाद देखिए बैरिंग ओपन हो गया। तो पुराना वाला जो बैरिंग है उसको आप फिटिंग करोगे लॉन्ग जो गियर है, लॉन्ग गियर में आपको फिटिंग करने के लिए आपका जो साइज स्केल में आप माप किए थे उसको आपको उसमें फिटिंग करना है। आपको ऐसे कुछ सैफ्ट लेना है, ये सैफ्ट थोड़ा प्ले ज़्यादा है, आपको सेम साइज का जो सैफ्ट है आर पार चला जाए ऐसे सैफ्ट आपको लेना है। देखिए ये सैफ्ट बहुत ही छोटे हैं, जा नहीं पाएगा। दूसरे मेरे पास बहुत सारे सैफ्ट है, बहुत सारे काम के लिए मैं लेके आया हूँ। देखिए ये भी नहीं हो रहा है। देखिए ये जो सैफ्ट है आर पार जा रहा है, तो ये सैफ्ट से मदद से हम इसमें फिटिंग कर पाएंगे। और देखिए और जो बैरिंग है, बैरिंग का अंदर वाला जो कॉलर है उसमें आपको ठोक के इसको बैरिंग को सेट करना है, नहीं तो आप बाहर से ठोक के करोगे तो बैरिंग ख़राब हो जाएगा। ये गलती हर कोई कर देता है, उसको पता नहीं होता है। तो पीछे है इसको सैप के ऊपर आपको बैठा के ठोकना नहीं है तो सैप भी ख़राब हो सकता है। आपको ऐसे सैप लेना है जहाँ से वो आर पार चला जाएगा, उसके बाद आपको ऐसे करके फिटिंग करना है। फिटिंग करने का जो तरीका है आप देख लीजिए, तो सही जो तरीका है आपको इसको इस्तेमाल करना है। तो उसको छोटे हैमर से धीरे धीरे करके ठोकना है, आपको ठोकना है और आपको जो साइज है उसको भी आपको स्केल में आप जो माप लिए थे उस माप से आपको उसको बैठाना है।
तो आपको हर बार ठोकना है, आपको धीरे धीरे करके ठोकना है, आपको साइज़ भी आपको चेक करना है, ठीक है। काम करने का जो सही तरीका है हम आपको दिखा रहे हैं, तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं आएगा। आप जब भी फिटिंग करोगे बढ़िया से फिटिंग हो जाएगा। आप इसको कम ज़्यादा कर देंगे तो आपका जो जहाँ पे आप गियर को कम ज़्यादा करते हो, जैसे normal mode, hammer mode, vibrating mode, mode जो होता है ना, यही बेरिंग जो एडजस्ट है ना वही आपको सेट करता है। इसमें आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर देंगे तो आपको गियर बढ़िया से कम बेसी नहीं होगा। जैसे गियर का मोड होता है ना, मोड चेंजिंग में दिक्कत होगा। तो पहले जैसा था आप ऐसे ही कर दिया, आप पहले साइज को उठा लिया था, कौन सी साइज में उसको फिट करना है तो आपको दिक्कत भी नहीं आएगा। देखिए आपको फिटिंग कैसे करना है, तो लॉन्ग शेप कहाँ से फिटिंग होता है, नीचे रहता है, ऐसे देखिए। तो आपको ऐसे फिटिंग करना है, तो बाद में आपको दिक्कत भी नहीं होगा। ऐसे आप लॉक कर ले लें। लॉक होने के बाद आप ऐसे बढ़िया से आप लगा के देखना, जो टाल बेरिंग बड़े गियर आप बढ़िया से उसको फिट कर पाओगे। देखिए उसके बाद आप ग्रीसिंग कर लेना, उसमें जो बैरिंग है उसमें ग्रीसिंग कर लेना। देखिए धीरे धीरे करके आप ग्रीसिंग कर लेना। लॉन्ग गियर में जो बैरिंग है उसको हम ग्रीसिंग कर लिए। अब गियर का जो बड़े सेट है उसको बढ़िया से सफाई कर लेना, अंदर से भी साफ़ कर लेना, बाहर से भी साफ़ कर लेना। साफ़ करने के बाद आप छोड़ देना। उसके बाद आपको जो टाल बैरिंग है, टाल बैरिंग में आपको रोलर फिटिंग करना है। जो गियर है बड़े गियर, उसको देखिए ऐसे करके आप गियर घुमाओगे तो जो टाल बैरिंग है आगे पीछे होता रहेगा। तो पिस्टन उसमें आप फिट करोगे तो पिस्टन आगे पीछे होता रहेगा। आपको इसमें बैरिंग फिटिंग करना है। बैट बैरिंग हम निकाल लेते हैं। बैरिंग का साइज है नाइन वन ज़ीरो, नौ सौ दस। आपको कैमरा से उसको देखा नहीं पाएंगे तो आपको जो साइज है हम बता देते हैं, ज़ीरो नाइन वन ज़ीरो ये नंबर होता है। तो रोलर बैरिंग इसमें फिट कर लेना। रोलर बैरिंग बहुत दिन चलने से ख़राब हो जाता है, तो घिस भी जाता है। तो आपको, आपको देखा दिया पहले ही बैरिंग कैसे ख़त्म हो गया था। तो हम रोलर बैरिंग को फिट कर लेते हैं। रोलर बैरिंग फिट कैसे करना है, आप ऐसे नीचे ठोकना नहीं है, उसको पुराना वाला जो गियर है उसमें उसको फिटिंग कर लेना है। फिटिंग करने के बाद जो रोलर बैरिंग है उसके ऊपर रखना है, उसके बाद आप धीरे से ठोक के बैठा लेना। देखिए धीरे धीरे करके ठोकने से बढ़िया से बैठ जाएगा, बढ़िया से बैठ गया है। मैंने रोलर बैरिंग फिट कर लिया। उसके बाद जो लॉन्ग गियर है उसको ऐसे फिटिंग कर लेना। अब उसको फिटिंग हो जाने के बाद पहले आपको क्या करना है, उसमें ग्रीसिंग करना है। रोलर बैरिंग में ग्रीसिंग नहीं है, नया बैरिंग है तो आपको ग्रीसिंग कर लेना है। ऐसे कुछ सामान से आप ग्रीसिंग कर लेना, अंदर से भी ग्रीसिंग कर लेना, उसमें भी एक रोलर बैरिंग लगा हुआ है। और टाल बैरिंग का जो बैरिंग है उसमें भी आप ग्रीसिंग कर लेना। बाद में जब भी आप फिटिंग कर दोगे ना, आप बढ़िया से उसमें ग्रीसिंग नहीं कर पाओगे, पहले आपको ग्रीसिंग कर लेना है। देखिए ग्रीसिंग हो गया है बढ़िया से। उसके बाद आपको फिटिंग करना है, तो आपको जो पिस्टन है, पिस्टन में आपको ग्रीसिंग कर लेना है। बढ़िया से आप ग्रीसिंग कर लेना। ग्रीसिंग करने के बाद जो पिन है, जो वो पतले पतले वाशर होता है, एडजस्ट के लिए दोनों साइड से दिया रहता है, तो उसको आप बैठा लेना। उसके बाद जो पिन है उसको पिन को भी आप बढ़िया से उसमें सेट कर लेना। देखिए ऐसे करके आप सेट कर लेना। आपको जब भी इसको फिटिंग करना है, आप ग्रीसिंग करने के बाद ही फिटिंग करें तो बढ़िया से फिटिंग भी हो जाएगा। अब बाद में आप हाथों से उसमें ग्रीसिंग नहीं कर सकते, तो बढ़िया से पहले आपको ग्रीसिंग कर लेना है। उसके बाद आप जो पतले पतले वाशर है और दोनों साइड से आपको दोनों साइड से कर लेना है। आप उसको नहीं देके फिटिंग करोगे तो पिस्टन ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, उसमें वाइब्रेशन ज़्यादा करेगा, टूट सकता है। वो एडजस्ट के लिए दिया जाता है, वो मार्केट में ख़रीदने को मिलता है, कभी कभार टूट जाता है तो नया भी डालना पड़ता है। अंदर से आप ग्रीसिंग कर लेना। देखिए फिटिंग करने का जो सही तरीका है आपको हम सिखा देते हैं, ठीक है। आप ऐसे करके उसमें फिटिंग कर लेना। देखिए ये जो गियर है, नया गियर है, उसमें भी आप ग्रीसिंग कर लेना, अंदर से भी करना बाहर से भी करना। उसके बाद आप जो टाल बैरिंग है उसके अंदर फिटिंग कर लेना। आप बाहर की ओर से आप ग्रीसिंग कर लेना, बाद में आपको ग्रीसिंग करने का मौका नहीं मिलेगा, ग्रीसिंग आप कर नहीं पाओगे, पहले आपको कर लेना है। उसके बाद जो स्प्रिंग है उस स्प्रिंग को भी आप ग्रीसिंग कर लेना।
पीछे से भी एक ग्रीसिंग कर लेना। देखिए आपको कैसे फिटिंग करना है। आपको देखिए आप पहले पूरा वीडियो देखिए, ऐसे कैसे रहेगा फिटिंग, कैसे होगा। ऐसे इसमें डाल जाएगा, उसके बाद ऐसे घुमाओगे तो पिस्टन आगे पीछे होता रहेगा। जो बड़े नीचे वाला जो बैरिंग है वो लॉक हो जाएगा, बाहर वाला जो बैरिंग है लॉक नहीं रहेगा, टाल बैरिंग है तो आगे पीछे होता रहेगा। तो आपको ऐसे फिटिंग करना है। तो अंदर ऐसे आपको पिस्टन ऐसे फिटिंग होगा और गियर जो है ना टाल बैरिंग नीचे लॉक होगा। तो आपको जो सिस्टम है आपको दिखा दिया, आपको फिटिंग कैसे करना है। फिटिंग करने का, फिटिंग करने का जो तरीका है आपको सही नहीं लगेगा, वो फिटिंग करने का तरीका थोड़ा अलग है। आप देखिए, आपको सिखाने की हम कोशिश करते हैं, आप दो तीन बार ट्राई करना, आपको भी बढ़िया से वो सीख पाओगे। देखिए जो लॉन्ग शैफ्ट है, लॉन्ग जो गियर है उसको ऐसे उसमें बैठा लेना है। बैठा के आपको घुमा के क्या करना है, बाहर की ओर करना है। नीचे वो जो पिन है, पिन नीचे रहेगा और बैरिंग बाहर रहेगा, तो बढ़िया से आप उसको फिटिंग कर पाओगे। देखिए आप, आपको करके दिखाते हैं। देखिए ये नीचे हो गया ना, ऐसे नीचे होगा तो आपको देखिए ऐसे करके आपको फिटिंग नहीं कर पाओगे। आपको क्या करना है, ये जल्दी घुसेगा नहीं, बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगा, आपको लगेगा ये क्यों नहीं फिटिंग हो रहा है। तो आपको स्प्रिंग को थोड़ा बाहर करना है, आपको पिन को पहले उसमें डालना है। देखिए पहले पिस्टन में जैसे पिन आप पहले डाला था ऐसे आपको डाल लेना है, आपको पिन डाल लेना है ऐसे करके। पिन डाल गया है बढ़िया से। देखिए आपको ऐसे हाथों से पकड़ के रखना है। उसके बाद लॉन्ग जो गियर है, लॉन्ग गियर से आपको एडजस्ट करना है, ठीक है। लॉन्ग गियर को आपको एडजस्ट करना है बढ़िया से। देखिए आपको हाथों से घुमाना है थोड़ा थोड़ा करके, तो हाथों से आप घुमाने से क्या होगा, वो सेट हो जाएगा बढ़िया से। देखिए देखिए लॉन्ग गियर बढ़िया से सेट हो गया, ठीक है। और सेट होने के बाद आप घुमाओगे ना, आगे पीछे होता रहेगा। देखिए बढ़िया से फिटिंग हो गया है। अब देख लीजिए फिटिंग करने का जो सही तरीका। और उसके बाद जो ये यू वाला क्लाम है, क्लाम का हम साफ कर लेते हैं। यू वाला क्लाम, क्लाम को हम लॉक करेंगे। लॉक जो नीचे वाला बैरिंग है वो नीचे लॉक होता है, बाहर वाला जो बैरिंग है वो ऊपर घूमता रहता है। जैसे ऐसे करके इस साइड से लॉक नहीं, आपको दिखाने के लिए हम दिखा रहे हैं, पीछे से लॉक होगा।
देखिए पीछे जो लॉक है, ऊपर वाला लॉक, उसमें लॉक हो जाएगा। बाहर की ओर ऊपर आपको उठाना है, उसके बाद आपको लॉक कर देंगे। देखिए जो लॉक है, आपको लॉक जो होता है लॉक करके कि आप दिखाते हैं कैसे आपको लॉक होता है। अब धीरे धीरे करके इतना लेके जाना, हाथों से पेश करके रखना और हैमर से ठोक के आप बैठा लेना। देखिए लॉक हो गया, आगे से पीछे से दोनों साइड से लॉक हो गया है। तो बैठाने का जो तरीका है आपको सिखा दिया, ऐसे करके आपको खुद करना है। हम जितना बार भी आपको दिखा दे आपको समझ में नहीं आएगा, आपको खुद करना है। आपको लॉन्ग जो गियर है उसको बैठा के आपको घुमा के उसको सेट करना है। देखिए कितना बढ़िया से आगे पीछे हो रहा है। तो घुमाओगे तो वो जो टाल बेरिंग है पीछे तो नीचे तो लॉक हो गया, ऊपर से ऐसे घुमाओगे तो ना वो आगे पीछे होता रहेगा। तो टाल है तो टाल बेरिंग का काम होता है, जैसे काम है वो काम करते रहेगा। तो आपने पहले ही ग्रीस करने के बाद उसको फिटिंग करना है। जो इसमें जो ओरिंग दिया हुआ है उसको चेंज करना है। तो हम उसको खोल लेते हैं। खोलने के बाद नया ओरिंग मैं पहले से लेके रखा था, ये नया वाला ओरिंग है। नया ओरिंग को हम इसमें फिट कर लेते हैं। देखिए बढ़िया से साफ़ कर लेना। साफ़ करने के बाद आप ये जो चिमटा होता है ना काम करते हुए, उसको हम तोड़ लिए है, उसी से हम इसको बढ़िया से काम करते हैं। पहले ग्रीसिंग कर लेना। ग्रीसिंग करने के बाद आप ओरिंग को फिट कर लेना। देखिए बढ़िया से ग्रीसिंग कर लेना। ग्रीसिंग करने के बाद ओरिंग को बढ़िया से फिटिंग कर लेना। देखिए ओरिंग हाथों से मैंने फिटिंग कर लिया। ओरिंग फिटिंग करने के बाद पिस्टन के अंदर भी आप ग्रीसिंग कर लेना। देखिए बाहर भी करना, अंदर भी करना। ग्रीसिंग बढ़िया से आप ग्रीसिंग कर लेना। उसके बाद आपका जो पिस्टन है, पिस्टन के अंदर जो जो चीज़ हम फिटिंग करते हैं पिस्टन के अंदर, वो वाला से जो हिस्सा है ओरिंग डालने के बाद आप बढ़िया से ग्रीसिंग करने के बाद बढ़िया से फिटिंग कर लेना। अंदर से भी आप ग्रीसिंग कर लेना। देखिए उसके बाद आप टूल होल्डर का पूरा जो सेट है गियर के साथ सब पूरा सेट को आप फिटिंग कर लेना। बढ़िया से देखिए फिटिंग हो गया। उसके बाद आप बाहर से ग्रीसिंग कर लेना। जो गियर है, बड़े गियर है, उसमें आप ग्रीसिंग कर लेना। छोटे गियर भी, भी ग्रीसिंग कर लेना। देखिए आपको ज़्यादा ग्रीसिंग नहीं करना है, थोड़ा करना है, जितना आपको ज़रूरत है, उससे ज़्यादा नहीं। अब जो छोटे छोटे जो टाल बेरिंग का बैरिंग है, साइड में बैरिंग है, आपको जहाँ जहाँ दिखाई देता है ना ग्रीस करना है तो वहाँ पे ग्रीसिंग कर लेना।
कवर के ऊपर जो रोलर बेरिंग है उसमें भी आप ग्रीसिंग कर लेना। ब्लैक कवर के ऊपर में जो बड़े बड़े रोलर बेरिंग है उसमें ग्रीसिंग कर लेना। ऊपर में जो जहाँ पे रोलर बेरिंग फिटिंग होता है शाफ्ट में, वो भी आप ग्रीसिंग कर लेना। हाथ तो थोड़ा ग्रीसिंग करने के बाद हाथ बहुत ज़्यादा स्लीपर हो जाता है तो साफ कर लेने के बाद आप बढ़िया से फिटिंग कर लेना। देखिए जो लॉन्ग गियर है उसके ऊपर एक रोलर बेरिंग फिटिंग होता है, उसमें भी आप थोड़ा ग्रीसिंग कर लेना, तो जब भी ऊपर में बैठेंगे वो भी ग्रीस हो जाएगा। देखिए आप हाथों से ऐसे प्रेस कर लेना, उसके बाद आप पैचकस से उसको टाइट कर लेना। पैचकस जब भी हम कसते हैं बहुत ज़्यादा स्लिप करते हैं, हमने ग्रीस किया है, हाथ भी ग्रीस हो गया है, तो कपड़ा से आप पकड़ के बढ़िया से उसमें फिटिंग कर लेना। नहीं तो अब हाथों से जब भी कसोगे वो बढ़िया से कस नहीं पाओगे, वो हाथों से निकल जाएगा। तो ग्रीसिंग हो गया ना हाथ, तो पहले उसको अच्छे से साफ कर लेंगे तभी आप उसको फिटिंग कर पाओगे, नहीं तो कपड़ा से पकड़ के आप नाटों को कस लेना, बढ़िया से आप कस पाओगे। देखिए चारों जो नाट है उसको हम कस लेते हैं। कपड़ा से मदद से बढ़िया से उसको कस लेना, नहीं तो हाथों से आप कस नहीं पाओगे, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। तो पैचकस में भी ग्रीस आ गया, हाथों में भी ग्रीस आ गया, तो स्लिप होते हैं। देखिए आप धीरे धीरे करके नाटों को भी कस लेना है। देखिए चारों जो नाट है उसको बढ़िया से आप कस लेना। बढ़िया से कसने के बाद आप जो चौक है, चौक जो टूल होल्डर के पिन है, वो पिन को भी आप फिटिंग कर लेना। चारों पिन दिया गया है, इसमें तीन है और एक पिन में बाहर मेरे पास है, वो उसमें फिटिंग कर लेंगे।
देखिए आपको देख के बढ़िया से जो पिन है, छोटे छोटे चार पिन है, उसको फिटिंग कर लेना है। देखिए पिन हम फिटिंग करते हैं। आपको स्प्रिंग को बैठा लेना है। उसके बाद जो पत्ती है उसको भी फिटिंग करना है। उसके बाद जो बॉल है उसको फिटिंग करना है। बड़े वाला जो आसार है उसको फिटिंग कर लेना है। उसके ऊपर फाइबर का कवर को आपको हाथों से पेश करके रखना है। उसके बाद आपको जो लॉक है, सर क्लिप जैसे लॉक है, उसको लॉक को फिटिंग कर लेना है। देखिए देखिए प्रेशर से आपको पकड़ के रखना था, मैंने उसको छोड़ दिया तो फिर से खोलना पड़ेगा। नहीं, गलती होता है, कभी कभार हो जाता है गलती। गलती होने से क्या होगा, फिर से खोलना पड़ेगा। जो बॉल है, बॉल गिर गया है तो बॉल को उठाना है। तो आपको पहले पहले जैसे किया था ऐसे ही करना है। स्प्रिंग को आपको बैठाना है, उसके बाद आपको पत्ती को बैठाना है, उसके बाद आपको बॉल जो है ना वो भी बैठाना है। देखिए छोटे बॉल लोहे का जो बॉल है उसको बैठाना है। उसके बाद जो बड़े वासर है उसको उसके ऊपर बैठा लेना है। उसके बाद आपको फाइबर फाइबर को सेट कर लेना है। हम पिन भी इसमें एक डाल दिए, कम था, तीन था, चार कर लिए। आपको हाथों से पकड़ के रखना है। उसके बाद जो सार क्लिप है, सार क्लिप को लॉक कर लेना है। पेचकस से मदद से आप पेस्ट करके उसको लॉक कर लेना, बढ़िया से लॉक हो जाएगा। देखिए बढ़िया से लॉक हो गया। उसके बाद जो वाशर है, छोटे वाला वाशर, उसको भी लेना है। उसके बाद छोटे सर क्लिप है तो उसको भी आपको लॉक कर लेना है। देखिए बढ़िया से वो लॉक हो गया। उसके बाद ऊपर वाला जो रबर है उसको भी आप बढ़िया से फिटिंग कर लेना। देखिए बढ़िया से फिट पेस्ट करना हाथों से, बढ़िया से फिट हो जाएगा। देखिए देखिए बढ़िया से फिटिंग हो गया है। उसके बाद आपको जो नॉब है, नॉब को फिटिंग करना है। नॉब फिटिंग करने आप बढ़िया से नॉब फिटिंग कर पाओगे। कैसे फिटिंग करना है आपको वो भी सिखा देते हैं। हम पहले चला के देखेंगे, मशीन बढ़िया से चलने लगेगा। आपको चला के नॉब को सेट करना है, नॉब को नीचे लेके आना है। नॉब का जो एडजस्ट है उसको आपको बढ़िया से एडजस्ट कर लेना है। देखिए हम चला लेते हैं पहले।
आपको ये वाला जो लॉक है उसको बैठाना है।
तो इसको उठाने के लिए ये जो सिस्टम है उसको थोड़ा साइड करना है, ऐसे तो चला के करना है, नहीं तो वो नहीं जाएगा। चला के करना है। लॉक को बाहर करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए लॉक उठाना, यहाँ पे आके इसको लॉक को आउट करना है। ये वाला हिस्सा आपको बैठा लेना है, बढ़िया से बैठ जाएगा। देखिए बढ़िया से बैठ गया है। देखिए यहाँ पे जो सीधा है ना, स्कर्ट सीधा रहेगा, ऐसा सीधा। तो ये जो गड्ढा होता है ये वाला होता है, इसके बीच में रहता है, ठीक है। इसके बाद आप क्या करना है, ये वाला ऐसे पीस करना है, ऐसे लेके हम्म, थोड़ा कम लेना, थोड़ा कम कम है सही लग रहा है, थोड़ा सा तेज करके हो गया। देखिए काम हो गया। तो बाद हम इसको चला दें, ऐसे चलेगा। उसके बाद उसके बाद हैमर मोड, तो वो, वो तीन जो मोड है वो तीन मोड का काम करते हैं, बढ़िया से हो रहा है। तो ये लकड़ी है, मेरा बीट है, बीट है ना, बीट को हम फंसा लेते हैं, ये बीट है। देखिए इसमें हम इसको बनाते हैं, पहले ऐसा लॉक करते हैं। उसके बाद ये जो मोड है हम यहाँ कर लेते हैं। तो इसके बाद हम इसको हैमरिंग बीट चलाएंगे। ये हो गया। उसके बाद जो नॉर्मल मोड है उसमें डाल देते हैं। मशीन कितना बढ़िया से काम हो रहा है।